Future Enhance Hi, this is Vivekanand Sina from Future Enhance Today I am going to share you one more magical trick in Excel We will see how to swap to range in Excel in a smarter way So मेरे सामने एक डेटा है And in this cell I have B अर इस cell मेरे पास A है अब requirement क्या है कि मुझे swap करना है A जहाँ पर है वहाँ पर B लाने और जहाँ पर B अभी exist करता है वहाँ पर A को मुझे ले आना है तो generally इस तरह के जब भी हमारे पास queries आते हैं तो हमारा सबसे पहला method होता है कि हम cut paste करके उस चीज़ को solve करते हैं और उसमें थोड़ा सा time लगता है और आपके गलती होने के चांसे ज़्यादा होते है आज मैं आपको एक छोटा सा trick बता रहा हूँ यह काफी easy trick और इसमें ना तो मैं cut paste करूँगा और ना कोई indirect method यूज़ करूँगा तो देखते कैसे करना है so just select B आपको cursor रखना है B में और उसके बाद आपको shift button प्रेस करना है अपने keyboard में shift प्रेस करते ही आप एक काम करोगे right side में यह आप देखना इस तरह के आपके sign आते हैं और आप mouse से drag करेंगे अब जैसे आप mouse से drag करना चाहोगे आप देखरो I type का एक position आ रहा है तो जैसे आप यहाँ पर ले आते हो just release the button जैसे आप mouse को release करोगे वो automatically swap हो जाएगा similarly यह हम इस तरह के solution में रोज में भी कर सकता हूँ let's say कि मेरे पास यहाँ पर B है और in this cell I have A और मुझे A को उपर ले आना और B को नीचे ले आना है तो मैं किसी A को भी select कर सकता हूँ let's I am selecting B अब मैं इस जगा पर करसर रखोंगा shift के साथ shift के साथ जैसे मैं यहाँ पर करसर रखोंगा मेरे IR देख रहे हो आप जैसे मैं यहाँ पर ले आऊँगा I just release the button तो A और B automatically आ गया अब मैं थोड़ा सा data को change करता हूँ now in this data मेरे पास name है in the first column and in the second column मेरे पास age है but अगर आप इस row की बात करते हो तो आप देख रहे हो age के जगह पर यहाँ पर name में 15 आ गया और age में चंदन आ गया मतना मुझे इस cell को swap करना है जंदन को मुझे left side ले आना और 15 है मुझे उधर ले आना है so what I will do मैं यहाँ पर cursor रखूँगा मैं shift के साथ इस जगह पर right में cursor रखूँगा और मैं यह वाले drag करूँगा जैसे मैं mouse से drag करूँगा automatically आप देख रहे हो यहाँ पर आया रहा है example के तौर पर यहाँ पर मेरे पास तीन कॉलम है we have name, city and age मुझे क्या करना है मुझे इस age को name के बाद ले जाना है so मैं क्या करूँगा I will just select the entire data मैं age को select करूँगा और मैं cursor रखूँगा यहाँ पर shift के साथ I will just drag आप जैसे आप drag कर आप देख रहे हो इस तरह का बड़ा साब के पास option आ रहे है now मैं release कर देता हूँ अपने mouse को जैसे मैं mouse को release करूँगा it will be automatically swapping the data so friends I hope you have liked this tutorial अभी तक अगर आपने friends हमारे YouTube channel को subscribe नहीं किया तो please subscribe this channel and press the bell button to get the notification and please share this channel with your friends thank you and have a great day